ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर बोले नमः शिवाय नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर बोले नमः शिवाय। रामेश्वराय शिव रामेश्वराय। हर हर बोले नमः शिवाय। रामेश्वराय शिव रामेश्वराय। हर हर बोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर बोले नमः शिवाय। गंगाधराय शिव गंगाधराय। हर हर बोले नमः शिवाय। गंगाधराय शिव गंगाधराय। हर हर बोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर बोले नमः शिवाय नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर बोले नमः शिवाय। भूतेश्वराय शिव भूतेश्वराय। हर हर बोले नमः शिवाय। भूतेश्वराय शिव भूतेश्वराय। हर हर बोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर बोले नमः शिवाय नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हर हर बोले नमः शिवाय। बोल शंकर भगवान की जय। बोल बांके बिहारी की जय। बोल पार्वती माता की जय। बोल नंदी बाबा की जय। सभी संतों की जय। ओम नमः शिवाय। एक बार फिर सबका हार्दिक स्वागत है शिव महापुराण के कुमार संहिता प्रकरण में, कुमार कांड में, और उसमें आज हमारा नवम अध्याय से आरंभ कर रहे हैं। ब्रह्मा जी की आज्ञा से कुमार का युद्ध के लिए जाना, तारक के साथ उनका भीषण संग्राम और उनके द्वारा तारक का वध। तत्पश्चात देवा, देवों द्वारा कुमार का अभिनंदन और स्तवन। कुमार का उन्हें वरदान देकर कैलाश पर जा पार शिव पार्वती के पास निवास करना। बोल शंकर भगवान की जय। ब्रह्मा जी उवाच, ब्रह्मा जी ने कहा, शंकर सुवन स्वामी कार्तिक, तुम जो देवादिदेव हो, पार्वती सुत, विष्णु और तारकासुर का यह व्यर्थ युद्ध शोभा नहीं दे रहा है, क्योंकि विष्णु के हाथों इस तारक की मृत्यु नहीं हो सकती। यह मुझसे वरदान पाकर अत्यंत बलवान हो गया है। यह मैं बिल्कुल सत्य बात कह रहा हूँ। पार्वती नंदन, तुम्हारे अतिरिक्त इस पापी को मारने वाला दूसरा कोई नहीं है। इसलिए महाप्रभु, तुम्हें मेरे कथनानुसार ही कार्य करना चाहिए। परम तपः, तुम शीघ्र ही उस दैत्य का वध करने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि तुम पार्वती पुत्र तारक का संहार करने के निमित्त ही तुम शंकर से उत्पन्न हुए हो। ब्रह्मा जी कहते हैं, मुने, यो मेरा कथन सुनकर शंकर नंदन कुमार कार्तिकेय हठठाकर हंस पड़े और प्रसन्नता पूर्वक बोले, तथास्तु, ऐसा ही होगा। तब महान ऐश्वर्यशाली शंकर सुवन कुमार तारकासुर के वध का निश्चय करके विमान से उधर पड़े और पैदल हो गए। जिस समय महाबली शिवपुत्र कुमार अपनी अत्यंत चमकीली शक्ति को जो लपटों से दमकती हुई, लपटों से दमकती हुई एक बड़ी उल्का उल्का पिंड सी जान पड़ती थी, हाथ में लेकर पैदल ही दौड़ रहे थे। उस समय उनकी अद्भुत शोभा हो रही थी। उनके मन में तनिक भी व्याकुलता नहीं थी। वे परम प्रचंड और अप्रमेय बलशाली थे। उन षणमुख का, षणमुख को अपनी ओर आते देख तारक सुरश्रेष्ठों से बोला, क्या शत्रुओं का संहार करने वाला यही है? कुमार यही है? मैं अकेला वीर इसके साथ युद्ध करूँगा और मैं ही समस्त वीरों, प्रमथ गणों, लोकपालों और श्रीहरि जिनके नायक हैं, उन देवताओं को भी मार डालूँगा। तदंतर देवताओं को दुर्वचन कहकर वह असुर तारक भीषण युद्ध करने लगा। तब शत्रु वीरों का संहार करने वाले कुमार ने शिव जी के चरण चरण कमलों का स्मरण किया, तारक के वध का विचार किया। फिर तो महातेजस्वी एवं महाबली कुमार रोषावेश में आकर गर्जना करने लगे और बहुत बड़ी सेना के साथ युद्ध के लिए डटकर खड़े हो गए। उस समय समस्त देवताओं ने जय जयकार का घोष किया और देवर्षियों ने इष्ट वाणी द्वारा उनकी स्तुति की।
तब तारक और कुमार का महासंग्राम प्रारंभ हुआ, जो अत्यंत दुस्सह, महान भयंकर और संपूर्ण प्राणियों को भयभीत करने वाला था। कुमार और तारक दोनों ही शक्ति युद्ध में परम प्रवीण थे। अतः अत्यंत रोषावेश में में वे परस्पर एक दूसरे पर प्रहार करने लगे। परम पराक्रमी वे दोनों नाना प्रकार के पैंतरे बदलते हुए गर्जना कर रहे थे और अनेक प्रकार से दाव पेंच से एक दूसरे पर आघात कर रहे थे। उस समय देवता, गंधर्व और किन्नर सभी चुपचाप खड़े होकर वह दृश्य देखते रहे। उन्हें परम विस्मय हुआ, यहाँ तक कि वायु का चलना बंद हो गया, सूर्य की प्रभा भी फीकी पड़ गई और पर्वत एवं वन काननों सहित सारी पृथ्वी कांप उठी। उस इसी अवसर पर हिमालय आदि पर्वत स्नेहा भी स्नेहाभिभूत होकर कुमार की रक्षा के लिए वहाँ आए। तब उन सब पर्वतों को भयभीत देखकर शंकर एवं गिरिराज के पुत्र कुमार ने उन्हें सांत्वना देते हुए बोले, कुमार ने कहा, महाभाग पर्वतों, तुम लोग खेद मत करो, तुम्हें किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं करनी चाहिए। मैं आज तुम सब लोगों की आंखों के सामने ही इस पापी का काम तमाम कर दूंगा। यूं उन देवताओं तथा देवगणों को ढाढ़स बंधाकर गिरिजा कुमार ने गिरिजा और शंभु को प्रणाम किया तथा अपनी कांति कांतिमयी शक्ति को हाथ में लिया। शंभु पुत्र कुमार महाबली तथा महान ऐश्वर्यशाली तो थे ही। तब उन्होंने तारका का वध करने की इच्छा से शक्ति हाथ में ली। उस समय उनकी अद्भुत शोभा हुई। तदंतर शंकर जी के तेज से संपन्न कुमार ने उस शक्ति से तारकासुर पर, जो समस्त लोगों को कष्ट देने वाला था, प्रहार किया। उस शक्ति के आघात से तारकासुर के सभी अंग छिन्न भिन्न हो गए और संपूर्ण असुर गणों का अधिपति वह महावीर सहसा धराशायी होकर पृथ्वी पर गिर पड़ा। मुने सबके देखते देखते ही कुमार द्वारा मारे गए तारक के प्राण पखेरु उड़ गए। उस उत्कृष्ट वीर तारक को महासमर में प्राण रहित होकर गिरा हुआ देखकर वीरवर कुमार ने पुनः उस पर वार किया, वार नहीं किया। उस महाबली दैत्यराज तारक के मारे जाने पर देवताओं ने बहुत से असुरों को मौत के घाट उतार दिया। उस युद्ध में कुछ असुरों ने भयभीत होकर हाथ जोड़ लिए, कुछ के शरीर छिन्न भिन्न हो गए, हजारों दैत्य मृत्यु के अतिथि बन गए। कुछ शरणार्थी दैत्य अंजलि बांधकर पाही पाही रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए यूं पुकारते हुए कुमार के शरणापन्न हो गए। कुछ मारे डा, मारे डाले गए और कुछ मैदान छोड़कर भाग गए। सहस्त्रों दैत्य जीवन की आशा से भागकर पाताल में घुस गए। उन सब की आशाएं भग्न हो गई थी।
उन सब की आशाएँ भग्न हो गई थी और मुख पर दीनता छाई हुई थी। मुनीश्वर, इस प्रकार वह सारी दैत्य सेना विनष्ट हो गई। देवताओं, देवगणों के भय से कोई भी वहाँ ठहर न सका। उस दुरात्मा तारक के मारे जाने पर भी सभी लोग निष्कंटक हो गए और इंद्र आदि सभी देवता कुमार की गान करने लगे, कुमार की स्तुति करने लगे। और आनंद मग्न हो गए। यूँ कुमार को विजयी देखकर एक साथ ही संपूर्ण देवताओं तथा त्रिलोकी के समस्त प्राणियों को महान आनंद प्राप्त हुआ। उस समय भगवान शंकर भी कार्तिकेय की विजय का समाचार पाकर प्रसन्नता से भर गए और पार्वती जी के साथ गणों से घिरे हुए वहाँ पधारे। तब जिनके हृदय में स्नेह समाता नहीं था, वे पार्वती जी परम प्रेम पूर्वक सूर्य के समान तेजस्वी अपने पुत्र कुमार को अपनी गोद में लेकर लाड प्यार करने लगी। उस अवसर पर अपने पुत्रों से घिरे हुए हिमालय ने बंधु बांधवों तथा अनुयायियों के साथ आकर शंभु, पार्वती और गुह का स्तवन किया। तत्पश्चात संपूर्ण देवता, मुनि, सिद्ध और चारणों ने शिवनंदन कुमार, शंभु और परम परम प्रसन्न हुए पार्वती की स्तुति की। उस समय देव, उपदेवों ने बहुत बड़ी पुष्प वर्षा की। सभी प्रकार के बाजे बजने लगे। विशेष रूप से जय जयकार और नमस्कार के शब्द बारंबार उच्च स्वर से गूंजने लगे। उस समय वहाँ एक महान विजय उत्सव मनाया जाने लगा। इतने जिसमें कीर्तन की विशेषता थी, वह स्थान गाने बजाने के शब्द तथा अधिकाधिक ब्रह्म घोष से व्याप्त थे। मुने समस्त देवगणों ने प्रसन्नतापूर्वक गा बजाकर तथा हाथ जोड़कर भगवान की स्तुति की, भगवान जगन्नाथ की स्तुति की। तत्पश्चात सबसे प्रशंसित तथा अपने गणों से घिरे, अपने गणों से घिरे भगवान रुद्र जगत जगत जननी भवानी के साथ अपने निवास स्थान कैलाश को चले गए। इधर तारक को मारा देखकर मारा देखकर सभी देव देवता अन्य समस्त प्राणियों के चेहरे पर हँसी खिलने लगी। वे भक्ति पूर्वक शंकर सुवन कुमार की स्तुति करने लगे।
देव, तुम दानव श्रेष्ठ तारक का हनन करने वाले हो, न तुम्हें नमस्कार है नमस्कार है। शंकर नंदन, तुम बाणों, बाणासुर के विनाशक, तुम बाणासुर के प्राणों का अपहरण करने वाले तथा प्रलंबासुर के विनाशक हो। तुम्हारा स्वरूप परम पवित्र है, तुम्हें हमारा अभिवादन है। ब्रह्मा जी कहते हैं, मुने, जब विष्णु आदि देवताओं ने इस प्रकार कुमार का स्तवन किया, तब उन सभी, उन प्रभु ने सभी देवों को क्रमशः नया नया वर प्रदान किया। तत्पश्चात पर्वत को, पर्वतों को स्तुति करते देखकर वे शंकर तनय परम प्रसन्न हुए और उन्हें वर देते हुए बोले, स्कंद उवाच, स्कंद कहते हैं, कार्तिकेय कहते हैं, भूधरो, तुम सभी पर्वत तपस्वियों, पूजनियों तथा कर्मठ और ज्ञानियों के लिए सेवनीय हो जाओगे। ये जो मेरे मातामह नाना पर्वत श्रेष्ठ हिमवान हैं, ये महाभाग आज से तपस्वियों के लिए फलदाता होंगे। तब देवता बोले, कुमार, यूँ असुरराज तारक को मारकर तथा देवों का वर प्रदान करके तुमने जो हमको, तुमने जो हम सबको चराचर जगत को सुखी कर दिया है, अब तुम्हें परम प्रसन्नता अपने माता पिता पार्वती और शंकर का दर्शन करने के लिए शिव के निवास भूत कैलाश पर चला जाना चाहिए। ब्रह्मा जी कहते हैं, मुने, तदंतर सब देवताओं के साथ विमान पर चढ़कर कुमार स्कंद शिव जी के समीप कैलाश पहुँच गए। उस समय शिव शिवा ने बड़ा आनंद मनाया। देवताओं ने शिव जी की स्तुति की। शिव जी ने वरदान देकर तथा अभयदान देकर विदा किया। मुने, इस अवसर पर देवताओं को परम आनंद प्राप्त हुआ। वे शिव, पार्वती तथा शंकर नंदन कुमार के रमणीय यशगान का बखान करते हुए अपने अपने लोकों को चले गए। इधर परमेश्वर शिव भी शिवा, कुमार तथा गणों के साथ आनंद पूर्वक आनंद पूर्वक उस कैलाश पर निवास करने लगे। मुने, इस प्रकार जो शिव भक्ति से ओतप्रोत, सुखदायक एवं दिव्य है, कुमार का यह सारा चरित्र मैंने तुमसे कह सुनाया है, और अब क्या सुनना चाहते हो? इति श्री रेवा खंडे रुद्र संहिता नाम कुमार प्रकरणम चतुर्थ चतुर्थ अध्याय, जो प्रकार प्रकरण है कुमार संहिता का, उसका चतुर्थ अध्याय जो चल रहा है, उसका आज हमारा बारहवें अध्याय तक पूर्ण हुआ। अब तेरहवें अध्याय में कल हम करेंगे शिवा का अपनी मैल से गणेश को उत्पन्न करना, द्वारपाल पद पर नियुक्त करना, गणेश द्वारा शिव के रोके जाने पर उनका शिव गणों के साथ भयंकर संग्राम, शिवजी द्वारा गणेश का शिरश्छेदन, कुपित हुई शिवा का आदि शक्तियों को उत्पन्न करना, उनके द्वारा प्रलय मनाया जाना।
देवता हो, देवताओं तथा ऋषियों द्वारा स्तवन द्वारा पार्वती को प्रसन्न करना, उनके द्वारा पुत्र को जलाए जाने की बात कही जाने पर शिव जी के आज्ञानुसार हाथी का सिर लाया जाना और गणेश के धड़ से जोड़कर उन्हें पुनर्जीवित करना। बोल शंकर भगवान की जय, रुद्र महादेव की जय। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। जो शंकर के सुवन हैं, शंकर के पुत्र हैं, जो केसरी हैं, केसरी के नंदन हैं, हनुमंत जो शंकर के पुत्र हैं, क्योंकि शंकर के पुत्र हनुमान जी को भी माना गया और शंकर के पुत्र कार्तिकेय को भी माना गया। कार्तिकेय हैं, गणेश हैं और हनुमान जी को भी उन्हीं का पुत्र माना गया है, शंकर सुवन। कल हम फिर से बैठेंगे और शिव पुराण का स्मरण, मनन, चिंतन, कीर्तन ये करेंगे। तब तक के लिए आज्ञा। ओम।